दोस्तो आज की वीडियो देखकर आप एकदम धंग रह जाएंगे या फिर इंग्लिस में कहूं तो आप एकदम सौक रहेंगे भाई ये सब कैसे वो भी एंड्रोइड फोन में तो आप इस वीडियो को देखते रहेंगे नमबर वन ये रहा मेरा फोन एंड मैं अभी वीडियो देख रहा हूं अभी ये मत पूछना की क्यों देख रहा हूं अभी अगर आपको एक वाटसप पर मैसेज आए तो आप क्या करेंगे या फिर मैसेंजर पर मैसेज आए तो आप क्या करोगे आप वीडियो को cut करोगे, वापस messenger में, whatsapp में जाओगे, वहाँ पे जाकर आप उस message को reply करोगे But in my case, मैं वीडियो देखते समय है, मैं उस message का reply भी कर सकता हूँ, वीडियो भी देख सकता हूँ अगर मुझे जरूरत पड़े कि उसे कुछ search करके, गूगल से उसे कुछ message भेजना हो, आप यहाँ पे देख रहे हैं, सारा कुछ, अगर यह जरूरत पड़े, तो मैं उसे बिना वीडियो को close किये, बिना whatsapp के close किये, बिना messenger को close किये, यह काम मैं बड़ी ही आनाम से कर सकता जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, तो यह सब मैं कैसे कर रहा हूँ, तो उसके लिए आप इस वीडियो को देखते रहे हैं, और मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने android phone में कैसे कर सकते हैं, वो भी इस वीडियो को देखने के बाद, तो नमस्कार दोस्तो, मैं राधराम प दोस्तो, सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक किजगा, इस चैनल को सब्सक्राइब किजगा, एंड इस बेल आइकन को अन कर दिजगा, ताकि आपको ऐसे वीडियो कभी मिस ना हो सके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, दोस्तो, स्टेप नमबर वन, अगर आपके पास Samsung Galaxy का J7 Max है, तो इसके लिए आपको कोई भी application इस्टॉल करने के आव सकता नहीं है, यह आपको inbuilt feature दिया गया है, अगर आपके पास कोई और phone है, लाइक इसके अलावे, तो आप पुछेंगे, भई यार तू Samsung के लिए क्यों बना रहा है, हमारे लिए नहीं बना रहा है, भई उसके लिए मैं आप सभी के लिए एक already वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी मैं आपको यहाँ पे भी बता देता हूँ कि आपको कैसे इसे अपने phone में activate करना है, बहुत सारे simple तरीका है, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, तो यह trick सभी Android phone पे work करेगा, जो कि आपको multi window में आपको access करने के लिए सारे option यहाँ पे मिल लाते हैं, यह सारे के सारे application को आप एक साथ run कर सकते हैं, वो भी अपने Android phone में, for example, जैसे कि मुझे एक message आया WhatsApp पे, and मैं इस message को reply करना चाता हूँ, और साथ में मैं YouTube भी चलाना चाता हूँ, Facebook भी चलाना चाता हूँ, और Chrome browser चलाना चाता हूँ, तो, and Twitter चलाना चाता हूँ, तो इसके लिए यहाँ पे बस मैं simple size से minimize कर सकता हूँ, and यहाँ पे मैं WhatsApp पे reply भी कर सकता हूँ, reply करने के बाद मैं इन सभी को एक साथ use कर सकता हूँ, तो यह trick सभी Android phone के लिए work करता है, and इस app का download link आपको यहाँ पे icon दिखे application में है, वहाँ से आप download कर सकते है, and अब Samsung Galaxy J7 Max जिसके पास है, उसके कुछ भी नहीं करना है, कहीं से भी कोई भी और application install नहीं करना है, बस आपको आपके phone के recent button पे click करना है, and उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी application को आप multi window में यूच करना चाते हैं, उस तरीके से आप इ कर सकते है, and उसके बाद, for example, अगर आप YouTube देख रहे है, and आपको एक message आए, and उस message को आपको reply करना है, तो बस आप इस circle पे click किजे, WhatsApp open किजे, and यहाँ पे आप reply कर सकते है, अगर आप से कहीं search के लिए, या फिर कुछ link और आप मांगे, या पिर आप कहीं और browsing करना चाते है, तो वो भी आप कर सकते है, बस आप उस icon पे click किजे, यहाँ पे आप browsing किजे, and यह भी यूज किजे, वो भी यूज किजे, जितने भी यूज करना है किजे, and यही थी, आप सभी के लिए, एक smart split screen का video, तो आपको कैसी लगी, आप नीचे comment करके जरूर बताइएगा, दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई, तो यार इस वीडियो को लाइक करो, इस काले बटन को ब्लू कर दो, यानि की लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और इस वीडियो को फैला दो अपने सारे एंड्रोइड्स वाले फ्रेंड्स के साथ, and मिलते है फिर आप से वोडियो में तबता के लिए, टेक क्या तिल देन, and गुद्पाय.